નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, દૂરદર્શનના આ વિશિષ્ટ કાર્યક્રમમાં આપનું સ્વાગત છે. રોજના અઢી કરોડ મુસાફરો, સાત હજાર એકસો બાર સ્ટેશનો, એક લાખ આઠ હજાર કિલોમીટરની લંબાઈમાં પથરાયેલા પાટા અને તેર લાખ કર્મચારીઓ અને એક જ નામ ભારતીય રેલવે. અને તેની સાથે હવે જોડાયું છે એક મિશન, સ્વચ્છ ભારત મિશન, અને જવાબદારી આપણા સૌ ભારતીયોની. જી હા દર્શક મિત્રો, તાજેતરમાં જ થયેલા સર્વે મુજબ ગુજરાતના પણ કેટલાક બે કે ત્રણ રાજકોટ, જામનગર, સુરત જેવા સ્ટેશનોને સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશનનું બિરુદ મળ્યું છે, એક સન્માન મળ્યું છે અને એ નાતે ગુજરાતી હોવાથી આપણને સૌને ગૌરવ તો થાય જ. આજે એવી જ કંઈક વાત કરવાની છે સ્વચ્છ મિશનની અને ખાસ કરીને રેલવેની અંદર જે સ્વચ્છતાનું અભિયાન ચાલી રહ્યું છે તેની ચર્ચા માટે સ્ટુડિયોમાં ઉપસ્થિત છે Shri Rakesh Purohit, assistant commercial manager, Rajkot division, western railway. Sir, આપનું સ્વાગત છે.
धन्यवाद।
सर, पहले तो ये बताइए कि स्वच्छ भारत स्वच्छ रेलवे ये परिकल्पना क्या है?
देखिए मैडम, स्वच्छ भारत स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत अभियान जो है, इसका इसकी शुरुआत हुई थी वर्ष 2015-16 में माननीय रेल मंत्री महोदय ने अपने बजट भाषण में इस फ्रेज का सबसे पहले उपयोग किया गया था।
जी।
उसे और आगे बढ़ाते हुए 2016-17 में रेलवे ने, माननीय रेल मंत्री महोदय ने ये निर्धार मतलब ये निर्णय लिया अपने बजट भाषण के दौरान कि जो हमारे स्टेशन हैं उनकी सफाई व्यवस्था के मूल्यांकन के लिए हम नियमित रूप से और आवधिक, मतलब कह सकते हैं आपकी रेगुलर और पीरियडिकल इंटरवल पे थर्ड पार्टी ऑडिट कराएंगे।
जी।
उस थर्ड पार्टी ऑडिट के आधार पर स्टेशनों की रैंकिंग की जाएगी।
जी।
इसी क्रम में इस कार्य का जिम्मा भारतीय रेलवे ने अपने एक कॉरपोरेशन जो कि Indian railway catering and tourism corporation है उसको दिया। आईआरसीटीसी ने कॉम्पिटिटिव बिडिंग के द्वारा एक संस्था को नियुक्त किया, उसका नाम है टीएनएस इंडिया प्राइवेट लिमिटेड।
जी।
उस संस्था ने पूरे भारतवर्ष में भारतीय रेलवे के लगभग 407 स्टेशनों पे इस तरह का सफाई व्यवस्था का मूल्यांकन किया और
जी।
जैसा कि आपने अपने शुरू में इंट्रोडक्शन में बताया कि राजकोट, जामनगर, सूरत, गांधीधाम ऐसे जो गुजरात के स्टेशन हैं उनको उनमें काफ़ी अच्छा स्थान प्राप्त हुआ है।
જી. દર્શક મિત્રો, તમને બતાવતા ખૂબ જ જણાવતા આનંદ થાય છે કે ગુજરાતના ખાસ કરીને રાજકોટ, ગાંધીધામ એ બધા સ્ટેશનો સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશન તરીકે તેમને માન મળ્યું છે અને ટોપ ટ્વેન્ટીમાં પૂરા ભારતમાં ટોપ ટ્વેન્ટીમાં સ્થાન મળ્યું છે. અત્યારની સ્થિતિ પ્રમાણે એમ કહેવામાં આવે છે કે જામનગર પૂરા ભારતની અંદર ચોથા નંબરના સ્થાને છે, જ્યારે રાજકોટ છઠ્ઠા નંબર પર અને સુરત આઠમા નંબરના સ્થાને સૌથી સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશનનું સ્થાન તેમને મળ્યું છે. सर, ये बताइए कि राजकोट को छठा स्थान मिला है, जामनगर को चौथा स्थान मिला है। जब तक बात है रेलवे स्टेशन की, तो रेलवे स्टेशन पे स्वच्छता बनाए रखना ये बड़ी ही चुनौतीपूर्ण बात है। तो क्या जादू किया आपने कि ये नाम हमें प्राप्त हुए हैं, ऐसा स्थान मिला है?
देखिए, आपकी बात पूरी सही है। जो स्टेशन जितने बड़े हैं, जितने बड़े आकार में हैं, उनमें सफाई व्यवस्था बनाए रखना बहुत कठिन कार्य है।
जी।
उसके लिए रेलवे जो है वो जिस एजेंसी को नियुक्त करती है उस समय नियुक्ति के समय ये ध्यान रखती है, वो भी ओपन कॉम्पिटिटिव बिडिंग के द्वारा होती है। और ये कि वो जो एजेंसी है उसको इस स्टेशनों या इस तरह के बड़े सार्वजनिक स्थानों की सफाई का अनुभव होना चाहिए।
जी।
उनके पास जो मशीनें हम चाहते हैं सफाई के लिए, scrubber, high pressure jet machine, जितनी मानव या आप मैन पावर की आवश्यकता वो पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध कराना चाहिए। तो जो एजेंसी का जब चयन किया जाता है वो ही करते समय हम सारी की सारी अपनी सारी शर्तों को उसमें उसके जो निविदा है उसमें इंक्लूड करते हैं और इस बात का ध्यान रखते हैं कि ये जो संस्था का चयन हो वो बहुत पारदर्शी हो।
जी।
इसके बाद जहाँ तक बात आती है, क्योंकि बड़े स्टेशन हैं तो वहाँ पे हमको उतनी ही ज़्यादा अधिक मात्रा में संसाधन, उतनी मशीन, उतनी मैन पावर, इनका हमको उनका की व्यवस्था करनी पड़ती है।
जी।
और बड़े स्टेशनों के लिए जो मैन पावर की आवश्यकता है वो मिलने में आपके सामने ये स्वीकार करने में कतई दिक्कत नहीं होगी, उसमें हमको थोड़ी तकलीफ आती है।
बिल्कुल, मैं वही पॉइंट पे आना चाहती थी कि जैसे कि बड़े स्टेशनों की बात करते हैं, जैसे कि कालूपुर रेलवे स्टेशन है या फिर बॉम्बे सेंट्रल है, तो ये सब बड़े स्टेशनों में क्या होता है कि यात्रियों का आवागमन ज्यादा रहता है, रेल ट्रेन की संख्या भी ज्यादा रहती है, तो ये ये जो स्थिति है उसमें स्वच्छता बनाए रखना ये बहुत ही चुनौतीपूर्ण घटना रहती है।
एक्चुअली बिल्कुल राजकोट है,
तो क्या-क्या चुनौती रहती है और आपको क्या लगता है कि ऐसे रेलवे स्टेशनों को स्वच्छ बनाने के लिए क्या करना चाहिए?
ठीक है, बिल्कुल सही कहा आपने। सबसे पहली बात तो कि हमारे यहाँ स्टेशनों को यात्री सुविधा और सफाई दोनों चीज़ों के आधार पे कि किस तरह की व्यवस्था वहाँ पे रखनी चाहिए, इसलिए वहाँ पर जो यात्री आय होती है उसके आधार उसको ध्यान में रखते हुए स्टेशनों का अलग कैटेगराइजेशन किया जाता है।
जी।
A one, A B C D E इस तरह कैटेगराइजेशन करते हैं। फिर कैटेगराइजेशन के अनुसार वहाँ पे उतनी ही सुविधाएं प्रदान की जाती हैं।
जी।
सुविधाओं का जब प्रदान करने के लिए जो मापदंड निर्धारित किए गए हैं उसमें हमको ये ध्यान रखना पड़ता है कि कितने यात्री वहाँ से चढ़ते हैं और कितने उतरते हैं। मतलब ये हुआ कि जो डिज़ाइंड फिगर है हमारा पैसेंजर एमिनिटी के प्रावधान का, उसमें जाने वाले पैसेंजर और आने वाले दोनों की संख्या का ध्यान में रखा जाता है। बड़े स्टेशन है तो उतने ही ज़्यादा हमको टॉयलेट बनाने पड़ेंगे, उतनी ही ज़्यादा हमें डस्टबिन प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, और वो मैं आपको पहले बता ही चुका हूँ कि उतनी मशीनें और उतने मैन पावर की हमको आवश्यकता पड़ती है।
क्या आपको वो मिलता है सही में?
बिल्कुल बिल्कुल।
જી. દર્શક મિત્રો, આપણે વાત કરી રહ્યા છીએ ગુજરાતના એવા રેલવે સ્ટેશનો કે કે જેમને સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશનનું બિરુદ મળ્યું છે અને સુરત સુરત રેલવે સ્ટેશન પણ એવું જ એક રેલવે સ્ટેશન છે કે જે દેશના સૌથી સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશનનું સન્માન મેળવી ચૂક્યું છે, નંબર વનના પદ ઉપર રહી ચૂક્યું છે. તો આવો જાણીએ કે સુરત રેલવે સ્ટેશનની સુરત કેવી રીતે બદલાઈ.
સ્વચ્છતાની હિમાયત સાથે પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદીએ સ્વચ્છ ભારત અભિયાનની શરૂઆત કરી હતી. આ અભિયાન અંતર્ગત દેશભરના એ વન કેટેગરીના પંચોતેર અને એ કેટેગરીના ત્રણસો બત્રીસ મળીને કુલ ચારસો સાત રેલવે સ્ટેશનનો સર્વે કરાયો હતો, જેમાંથી સુરત રેલવે સ્ટેશન સૌથી સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશન બન્યું છે. બ્રિજ સિટી, ડાયમંડ સિટી સાથે સુરત સ્વચ્છ સિટી તો બન્યું જ હતું, હવે તે સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશન ધરાવતું સિટી પણ બન્યું છે.
यहाँ स्टेशन पे जो अलग अलग इंस्पेक्टर्स हैं, एच आईज़ हैं और सफाई वाले हैं, वो अलग अलग शिफ्ट में सफाई का कार्य करते हैं, झाड़ू लगाते हैं, स्क्रबर से सफाई करते हैं, स्टेशन की प्लेटफॉर्म्स को, ट्रैक को धोते हैं, यहाँ की जो ड्रेन्स हैं उन्हें क्लियर रखते हैं, वेटिंग हॉल्स हैं, पे एंड यूज़ टॉयलेट्स हैं और अलग अलग ऑफिसेज हैं, यात्रियों के बैठने के अन्य स्थान हैं जहां वो सफाई को सुनिश्चित करते हैं। राउंड the clock यहाँ सफाई चलती रहती है।
સ્વચ્છ રેલવે માટે અનેક મુસાફરોના રિવ્યુ લેવાયા છે, જેમાં શૌચાલય, પાણીની વ્યવસ્થા, વેઇટિંગ રૂમ, ટિકિટ વિન્ડોની સુવિધા સહિતની કુલ સાડત્રીસ કેટેગરીમાં સર્વે કરાયો હતો. એકવીસ દિવસ સુધી આઈઆરસીઆરસીએ કરેલા સંશોધનમાં સુરત રેલવે સ્ટેશન સૌથી સ્વચ્છ સાબિત થયું.
हम हर रोज़ देखते हैं सुबह छः बजे से यहाँ सफाई चालू हो जाती है और लगभग 115 लोग सफाई में जुड़े रहते हैं। ये बहुत अच्छी बात है, कोई दो चार व्यक्तियों से सफाई नहीं होती और पूरी रात 24 घंटे सफाई सूरत में चलती है और दिन में दो बार मशीन से सफाई होती है, जबकि वो फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है। और पैसेंजर और सूरत की जनता को भी मैं बधाई देता हूं कि उनकी अवेयरनेस भी इसमें बहुत ज़्यादा काम में आई है।
प्रशासन का बहुत बड़ा योगदान है। देखिए यहाँ हम देख सकते हैं मोपिंग मशीन यहाँ ऑनलाइन कभी ऑनलाइन चल रहा है। स्वच्छता में पहले से ज़्यादा अच्छी तरह से फ़र्क दिख रहा है।
और इसी तरह प्रशासन का सहकार रहे या लोगों का सहकार रहे और इसी तरह स्वच्छता बढ़ी रहे।
यहाँ के लोग के साथ सहकार और प्रशासन के साथ सहकार की वजह से ये पॉसिबल हुआ है और यहाँ कंटिन्यूस साफ सफाई होती रहती है। सूरत रेलवे स्टेशन पे लोग जो सफाई कामदार है वो साफ सफाई करते रहते हैं। ये हमारे लिए, सुरतियों के लिए गर्व की बात है।
तो बड़ौदा, राजकोट, अहमदाबाद सब, नवसारी सब लेके जो भी प्लेटफॉर्म में देखता हूँ उसके मुकाबले ये सूरत प्लेटफॉर्म और सूरत के रेलवे ट्रैक काफ़ी क्लीन होते हैं। यहाँ सूरत के जो प्लेटफॉर्म के ऊपर जो भी यहाँ स्टेशन अधिकारी है वो सबकी अच्छी कामगिरी के हिसाब से सब अच्छा है।
સ્વચ્છતામાં અગ્રેસર રહેનારા સુરતીઓ ગર્વની લાગણી અનુભવી રહ્યા છે. જો કે ગુજરાત માટે ગૌરવની એક વાત એ પણ છે કે દેશમાં સૌથી સ્વચ્છ રેલવે સ્ટેશનમાં સુરત બાદ રાજકોટ રેલવે સ્ટેશન નોંધાયું છે. સ્વચ્છતાના આ અભિયાનમાં ગુજરાતી રાજ્ય સફળતાની દિશામાં આગળ વધી રહ્યું છે.
તો દર્શક મિત્રો, આપણે સુરત રેલવે સ્ટેશનની વાત તો જોઈએ જ અને જોયું કે કેવી રીતના લોકો સ્વચ્છતા રાખવા માટે આગ્રહ રાખી રહ્યા છે. રાજકોટ અને જામનગર રેલવે સ્ટેશનની વાત કરીએ તો ટોપ ટ્વેન્ટીમાં રાજકોટ, જામનગર અને ગાંધીધામ જેવા રેલવે સ્ટેશનને પણ સ્થાન મળ્યું છે અને તેમાં રેલવે મંત્રાલયની સાથે સાથે નાગરિકોનો પણ ખૂબ જ મોટો ફાળો હોય છે કે જેઓ સ્વચ્છતા જાળવવા માટે પ્રયત્નો કરતા હોય છે. राकेश जी, मैं ये जानना चाहूंगी कि ये जो टॉप ट्वेंटी का चयन होता है, टॉप टेन और टॉप ट्वेंटी का भी हुआ जैसे हमने अभी देखा, तो उसमें क्या क्या मानदंड होते हैं, ये चयन कैसे होता है, प्रोसेस क्या रहती है?
टेन, टॉप टेन का, जी। जी जी। जी, अभी मैंने बताया था आपको कि एक सर्वे एजेंसी जो टीएनएस इंडिया प्राइवेट लिमिटेड को अपॉइंट किया गया था, उन्होंने जब सर्वे किया तो उन्होंने इसमें सबसे पहले तो जो यात्री हैं उनसे फीडबैक लिया।
जी।
जो यात्रियों से फीडबैक लिया उसमें इस बात का ध्यान रखा कि ऐसा कोई यात्री को शामिल नहीं किया जो पहली बार रेलवे स्टेशन पे आए हुए हों, मतलब जो रेगुलरली स्टेशन पे आते रहते हैं या कह सकते हैं कुछ फ्रिक्वेंट ट्रेवलर हैं वो हैं, उनसे फीडबैक लिया। दूसरा, टिकटिंग एरिया में जो हमारे कुली हैं, हमारे वेंडर हैं, और तीसरी कैटेगरी थी उसमें जो हमारा सर्विस इम्प्रूवमेंट ग्रुप है या सेवा सुधार समूह है, हर स्टेशनों पर यह होता है।
जी। हम्म।
उसमें सभी विभाग जो कि यात्री सुविधा और सफाई से जुड़े उसके प्रतिनिधि उसमें होते हैं, उनसे भी उन्होंने इंटरव्यू लिए और फीडबैक लिया। जब उन्होंने ये यात्रियों से जो फीडबैक लिए, तब उन्होंने फीडबैक लेते समय यह ध्यान रखा कि जो उनको मार्किंग करनी है वो उन्होंने एक से पाँच तक कराई। एक है तो वो पुअर है और पाँच वाज वेरी गुड, इस तरह से मार्किंग कराई थी।
जी।
दूसरा, उसमें ये ऑप्शन भी रखा था कि मैं नहीं कहना चाहता या मैंने कुछ अनुभव नहीं किया, मतलब न्यूट्रल भी अगर कोई नहीं तो फोर्स नहीं किया गया किसी को कि नहीं आपको मार्किंग करनी होगी।
बिल्कुल। जी। जी।
उन्होंने जो ए वन कैटेगरी के स्टेशन है, जैसे राजकोट है, जामनगर है, जो स्टेशन है इन पे सैंपल सर्वे रखा था, वो लगभग 400 पर स्टेशन था। जो ए कैटेगरी के स्टेशन है हमारा जामनगर, वहाँ का 300 का था। और जो दूसरे हैं हमारे जैसे पोर्टर्स, वेंडर्स या एसआईजी से जुड़े ऑफिशियल्स, उनका 10 पर स्टेशन इंटरव्यू उन्होंने लिया। इसके बाद इसमें उन्होंने जो मापदंड बनाए थे यात्रियों से लेने के लिए, उसमें उन्होंने सारी बातें उन्होंने पूछी थी। जो शुरुआत की भाई जब वो सर्कुलेटिंग एरिया में आता है वहाँ की सफाई से लेके ट्रेन में बोर्ड करने तक, वेट कर रहे हैं तब कितने डस्टबिन का प्रावधान है, क्या पर्याप्त संख्या में टॉयलेट यूरिनल्स की व्यवस्था की गई है, सफाई व्यवस्था पर्याप्त है, आपको कचरा अगर फेंकते तो कितना समय लगता है उसको सफाई करने में तत्काल में, इवन अगर कोई स्टेशन पे किसी ने बीमार हो गया या वोमिट कर दी तो उसको सफाई में कितना, ये सारे मापदंड को इनने ध्यान में रखते हुए फिर मार्किंग की थी।
जी। हम्म। बिल्कुल। जी।
उसके आधार पर ये निर्णय लिया गया कि पूरे भारतवर्ष में दो मतलब अलग अलग कैटेगरी बनाई थी फुटफॉल के आधार पर।
जी।
फुटफॉल से मतलब कुल आने जाने वाले यात्रियों की संख्या के आधार पर। तो जो दस हज़ार से पाँच पच्चीस हज़ार यात्री प्रतिदिन फुटफॉल आता है, उसमें राजकोट को जो है वो मतलब उसमें राजकोट को द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ है।
जी।
और जो जामनगर है वो दस हज़ार की कैटेगरी में आता है, उसको जामनगर को वो वो कैटेगरी में टॉप टेन स्टेशन बराबर पे रखे गए हैं, तो उसमें जामनगर का स्थान है।
जी। જી દર્શક મિત્રો, સ્વચ્છ રેલ સ્વચ્છ ભારતની વાત ચાલુ જ રાખીશું, પરંતુ અત્યારે કાર્યક્રમમાં સમય થયો છે એક નાનકડા વિરામનો.
हर सुबह मिस्टर डिसिल्वा अपने पड़ोसी अली पटेल, डॉक्टर दास, पिरोजा आंटी, बॉबी, सिंह साहब और कई औरों के साथ एक छोटी सी वॉक पर जाते हैं। आज अली और पटेल तो हैं, पर डॉक्टर साहब गराज में हैं। बॉबी अब किसी और की हो चुकी। सिंह साहब ईएमआई नहीं भर पाए और पिरोजा आंटी आज कुछ ज्यादा ही दूर खड़ी है।
કાર્યક્રમમાં પુનઃ સ્વાગત છે આપનું. આપણે ચર્ચા કરી રહ્યા છે સ્વચ્છતા અભિયાન, ખાસ કરીને રેલવે સ્ટેશનની બાબતમાં. राकेश जी, रेलवे एक ऐसी माला है जो कि पूरे देश को एक सूत्र में पिरोकर रखती है और समग्र भारतवासियों को एक साथ जोड़ कर रखती है। तो जाहिर सी बात है कि इसमें स्वच्छता भी बहुत मायने रखता है। तो ऐसे यात्रियों को आप रेलवे मंत्रालय की ओर से क्या-क्या सुविधाएं प्रोवाइड करनी चाहिए कि जिसे स्वच्छता बनी रहे?
सर्वप्रथम जो है स्टेशनों पर पर्याप्त संख्या में टॉयलेट, यूरिनल्स होने चाहिए।
जी।
पानी, पीने के पानी की व्यवस्था पर्याप्त होनी चाहिए। सफाई के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी उपलब्ध होना चाहिए। आवश्यक मशीनें, चाहे scrubber, high power, high pressure jet machines, required man power, vacuum cleaner, high capacity के वैक्यूम क्लीनर्स और दूसरे भी संसाधन जिनसे कि फ्लिपर्स, वो पर्याप्त संख्या में स्टेशनों पर उपलब्ध कराए जाने चाहिए ताकि कि सुविधा, सफाई अच्छी तरह से सुनिश्चित की जा सके।
जी। जी। बिल्कुल, मतलब कि रेलवे स्टेशन हो या प्लेटफॉर्म हो या फिर ट्रेन का कोई डिब्बा हो, हर जगह पे स्वच्छता के लिए कुछ ना कुछ होना ही चाहिए।
डस्टबिन पर्याप्त संख्या में होने चाहिए।
कई बार ऐसा भी होता है, जैसे हम, हम भी कई बार महसूस करते हैं कि कुछ यात्री अपनी ओर से तो वो जागृत होते हैं और उनको लगता है कि मुझे ये कचरा या कूड़ा डस्टबिन में ही फेंकना है, लेकिन रेलवे स्टेशन पर और खास करके ट्रेन के डिब्बे में भी, कंपार्टमेंट में भी पर्याप्त मात्रा में डस्टबिन होते नहीं है। उससे क्या होता है कि अगर किसी के पास, पास कुछ बॉटल है या कचरा है तो वो डालना तो चाहता है, इधर उधर देखता है, लेकिन उसे कहीं भी डस्टबिन नजर नहीं आता, तो फिर वो क्या करेगा कि फेंक देगा। इससे गंदगी और बढ़ती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि सुविधा होनी चाहिए और पर्याप्त मात्रा में भी होनी चाहिए। क्या उसके लिए कोई नियम है कि अगर प्लेटफॉर्म है तो उसमें इतने मीटर की दूरी पर डस्टबिन होने चाहिए या एक कंपार्टमेंट में इतनी संख्या में डस्टबिन होने चाहिए?
बिल्कुल सही बात है आपकी। स्टेशनों पर लगभग 50 मीटर की दूरी पर जो है डस्टबिन का प्रावधान है। इस हाँ, स्टेशनों और जो कोचेस हैं उसमें पहले सिर्फ एसी कोचेस में ही डस्टबिन का प्रावधान था, अभी नॉन एसी कोचेस में भी डस्टबिन का प्रावधान किया गया है।
50 मीटर की दूरी पर।
रेलवे का प्रस्ताव है कि जो बेडरोल दिए जाते हैं यात्रियों को, उसके साथ एक डिस्पोजेबल बैग दिया जाए ताकि यात्री उसमें कचरा इकट्ठा करें और उतरते समय वो उसको कोच के या स्टेशन के डस्टबिन में फेंक दे ताकि गंदगी नहीं हो। साथ ही साथ स्टेशनों पे तो मैंने आपको बता ही दिया कि भाई मैकेनाइज क्लीनिंग का की पर्याप्त व्यवस्था की गई है।
जी।
साथ ही साथ ट्रेनों में सफाई के लिए ओ ऑन बोर्ड हाउसकीपिंग सर्विसेज की व्यवस्था है, जिसमें कि स्टेशन ट्रेन में यात्री जो कचरा फेंकते हैं या गंदगी हो जाती है उसको तत्काल सफाई के लिए, साथ में सफाई की व्यवस्था के लिए ऑन बोर्ड हमारा हाउसिंग हाउसकीपिंग स्टाफ वहाँ पे अवेलेबल रहता है, जो वो रेगुलर इंटरवल पर पूरी गाड़ी को साफ करता है।
जी।
ये सुविधा लगभग लगभग पर्याप्त संख्या में जो गाड़ियाँ हैं उन पे प्रावधान किया जा चुका है और बाकी में प्रावधान किया जा रहा है।
जी, अ, ये बताइएगा सर कि अ, जैसे आपने बताया कि प्रावधान की व्यवस्था तो है, लेकिन क्या ये सब होता है और उसके लिए कोई इंस्पेक्शन होता है कि हाँ ट्रेन अ, जिस स्टेशन पे रुकी तो उसका सफाई हुई या नहीं, अ, जो शौचालय है रेलवे स्टेशन पर और ट्रेन के अंदर उसकी सफाई नियत ढंग से हुई या नहीं, इसके लिए इंस्पेक्शन की क्या सिस्टम है?
हाँ, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले अपन स्टेशन की बात करते हैं तो स्टेशनों पे तो सफाई और यात्री सुविधा को बनाए रखने के लिए एक समूह होता है जिसको कहा जाता है सेवा सुधार समूह या सर्विस इम्प्रूवमेंट ग्रुप। उसके रेगुलर इंटरवल पे मतलब जॉइंट इंस्पेक्शंस हुआ करते हैं। वो ये देखते हैं कि जो सुविधा हमने दी गई है वो चालू हालत में और स्टेशन की सफाई ठीक तरह से हो रही है, और अगर इसमें किसी तरह की कोई विफलता रहती है या कोई कमी आती है तो उसको तत्काल ठीक कराया जाता है। इसीलिए उसमें सभी डिपार्टमेंट जो रेलवे के इंटरनल डिपार्टमेंट उसके प्रतिनिधि होते हैं। दूसरा, सिर्फ वहीं पे नहीं है, और बड़े स्तर पर बड़े अधिकारी, निरीक्षक या थर्ड पार्टी ऑडिट, इस तरह की व्यवस्था भी की गई है।
जी।
जहाँ तक कोचेस की बात है तो मैंने आपको बताया कि ऑन OBHS हैं। OBHS जो विभाग OBHS के प्रावधान के लिए जिम्मेदार है, जो रेक के मेंटेनेंस के लिए जवाबदार है, वो उनके अधिकारी जो है नियमित रूप से उसका इंस्पेक्शन करते हैं और अगर कोई कमी पाई जाती है तो उसको ठीक कराया जाता है। और रेल मंत्री महोदय ने अपने बजट में क्लीन माई कोच एक व्यवस्था, मतलब एक ऐप चालू किया, ऐप, एक ऐप की व्यवस्था की गई जिसमें कि एसएमएस करके यात्री रास्ते पे अपने स्टेशनों पे कोचेस की सफाई करवा सकते हैं।
जी। જી બિલકુલ. દર્શક મિત્રો, જે પ્રમાણે રાકેશજીએ કહ્યું કે દરેક રેલવે સ્ટેશન ઉપર અમુક અ, નિશ્ચિત અંતરે ડસ્ટબિનની સુવિધા પણ રાખવામાં આવતી હોય છે, તેમજ રેલવે સ્ટેશન પર અને અ, પ્લેટફોર્મ પર તેમજ ટ્રેનની અંદર પણ નિયત નિયત સમયે યોગ્ય સફાઈ થઈ છે કે નહીં તેના માટે ઇન્સ્પેક્શન પણ કરવામાં આવતું હોય છે. તો યાત્રી તરીકે પણ આપણે ખાસ ખ્યાલ રાખવો જ જોઈએ કે આપણે કચરો ગમે ત્યાં ન ફેંકતા ડસ્ટબિનમાં જ ફેંકીએ, અને જો આપણને એવું લાગે કે કોઈ જગ્યાએ સફાઈમાં કોઈ ચૂક રહી ગઈ છે અથવા તો સફાઈ થવી જોઈતી હતી પણ નથી થઈ, તો એના માટે આપણે પણ અ, આ જે એપની વાત કરવામાં આવી ત્યાં પણ આપણે સૂચન કરી શકતા હોઈએ છીએ. અ, જ્યાં સુધી વાત છે યાત્રીઓની પોતાની, મુસાફરોએ પોતે જે જાગૃતિ રાખવાની, अ, कहीं कई बार ऐसा लगता है कि अ, रेलवे मंत्रालय तो अपनी ओर से प्रयत्न करते ही हैं, लेकिन उन अ, यात्रियों को भी अपनी ओर से कुछ प्रयत्न करना चाहिए। तो अ, ये हमारे भारत लोग की खास भारतीयों की बात करते हैं, वो सफाई के बारे में सेंसिटिव नहीं है, ऐसा कुछ लग रहा है। तो रेलवे मंत्रालय ये जो स्वच्छता के बारे में सेंसिटिव बने उसके लिए क्या खास कुछ कर रहा है, कोई कार्यक्रम हो रहा है जिससे लोगों में जागृति आए?
हाँ, बिल्कुल ठीक बात बोली आपने। पहला तो यह है कि हम नियमित रूप से स्टेशनों पर यात्रियों को जागरूक करने के लिए अनाउंसमेंट, उद्घोषणा करते हैं कि स्टेशनों पर आप कचरा ना फेंकें, डस्टबिन में डालें, गंदगी ना फैलाएं।
जी।
अगर आपको किसी इस तरह की कोई शिकायत हो तो आप हमारे on duty deputy SS commercial या जो सम्मति अधिकारी है उनसे संपर्क करें। इसके अलावा एक प्रावधान और है जो दंड का प्रावधान भी है।
बिल्कुल।
कुछ समय पहले एक नियम बनाया गया है, उसमें कहा गया कि इंडियन रेलवेज़ की जो रेलवे प्रीमाइसेस हैं उसमें अगर अफेक्टिंग क्लीनलीनेस, अगर कोई गंदगी फैलाने का प्रयास करेगा तो उसको पाँच सौ रुपये तक का अर्थदंड किया जा सकता है। परंतु हमारा मेन उद्देश्य यही रहता है कि हम यात्री को दंड की जगह पे पहले कोशिश ये करें कि उसको समझाएं, बुझाएं, जागरूक करें ताकि वो दंड की स्थिति का सामना ना करना पड़े। और जहाँ तक आपने बात बोली कि ये थोड़ा सा यह है, धीरे धीरे हमारी जनता जागरूक हो रही है और उनको जिस तरह का सफाई का वातावरण मिल रहा है तो वो भी गंदगी करने में अब तीन बार सोचते हैं।
जनता की ओर से आप क्या अपेक्षा रखते हैं कि उनको किस किस चीज की चीज के बारे में ध्यान रखना चाहिए, खास करके स्वच्छता के विषय में?
स्वच्छता के लिए जो नियत स्थान पे हमने अगर टॉयलेट यूरिनल्स किए हैं उनका उपयोग करना चाहिए। जहाँ पर डस्टबिन है कचरा उसमें फेंकना चाहिए। ट्रेनों में जब ट्रेवल करते हैं तो कचरा डस्टबिन में डालना चाहिए। और कोशिश ये करनी चाहिए कि हमको सफाई में ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग करें। उनका सहयोग यही है कि वो जितनी गंदगी कम से कम करेंगे हमको सफाई का स्तर उतना अधिक बढ़ाने में सहूलियत होगी।
जी। बिल्कुल। स्वच्छ भारत के अभियान में रेलवे विभाग जो भी अपनी ओर से प्रयत्न करेगा, जाहिर सी बात है कि उसका सीधा असर पूरे देश की जनता पर पड़ने वाला है।
बिल्कुल।
पिछले बजट की जब हम बात करते हैं तो पिछले बजट में सुरेश प्रभु जी ने स्वच्छता के स्वच्छता की बाबत को ध्यान में रखते हुए कुछ विशेष घोषणाएं भी की थी, वो क्या थी और उसका अमल हो रहा है या नहीं हो रहा है?
देखिए, जो भी घोषणाएं की गई है उसका अमल हो रहा है और बजट में जो घोषणाएं की गई उनका अमल कितना हो रहा है इसके मॉनिटर करने के लिए ई दृष्टि एक ऐप है, उसके तहत ई दृष्टि के तहत पूरी की पूरी बजट घोषणाएं जो हैं उसका मॉनिटरिंग की जा रही है कि वेदर these are implemented और not implemented.
जी।
दूसरा, जहाँ तक बात आती है कि आप सफाई की बात करते हैं तो रेलवे ने तो सबसे पहले ये किया कि सफाई की व्यवस्था के लिए पहले अलग व्यवस्था डिपार्टमेंट की नहीं थी, हर डिपार्टमेंट अपने अपने तरह से काम करता था। तो सबसे पहले ये किया माननीय रेल मंत्री महोदय ने कि इसके लिए एक अलग से विभाग बनाया रेलवे का ही, उसका नाम है environmental and housekeeping management.
जी।
फिर दूसरा ये किया कि पायलट प्रोजेक्ट के तहत एक इंटीग्रेटेड क्लीनलीनेस का प्लान बनाया गया कि भाई अभी क्या होता है कि स्टेशन की सफाई कोई और एजेंसी के पास है, किसी और विभाग के पास है, कोचेस की किसी के पास है, तो ये एक इंटीग्रेटेड बनाया गया कि भाई वो इंटीग्रेटेड सफाई का मैनेजमेंट सिर्फ एक ही विभाग के पास होगा।
हम्म। बिल्कुल।
वो अभी पायलट प्रोजेक्ट के तहत है, जब उसको अगर उसके प्रयास सफल हो गए तो पूरे देश में उसको दिया जाएगा।
तो इसके लिए कोई दिशा निर्देश जारी किए गए हैं?
बिल्कुल, इसके लिए दिशा निर्देश जारी। पहला तो यही है कि अब सफाई का काम ही दे दिया environmental and housekeeping management department को, उनसे नियमित रूप से जो है वो दिशा निर्देश आते रहते हैं, जिसका कि नीचे की जो एजेंसीज हैं वो पालन करने का पूरा प्रयास करती हैं।
જી. દર્શક મિત્રો, જે પ્રમાણે વાત કરી અને ખાસ કરીને એ પણ કહેવાનું મન થાય કે ગયા જે ગત સપ્તાહમાં રવિવારે પ્રધાનમંત્રીએ મનની વાતમાં પણ જણાવ્યું હતું કે અલીગઢ નામનું જે રેલવે સ્ટેશન છે ત્યાં પણ એક સરસ મજાનો પ્રયાસ કરવામાં આવ્યો હતો. છે ખૂબ જ નાનકડું રેલવે સ્ટેશન, પરંતુ ત્યાંના લોકો સ્વચ્છતા માટે ખૂબ જ જાગૃત છે અને સ્વચ્છતા જ નહીં પરંતુ સાથે સાથે તેનું બ્યુટિફિકેશન પણ કરવામાં આવ્યું. જેમ કે પાણીની જે વેસ્ટ બોટલો જે લોકોએ ગમે ત્યાં ફેંકી હતી, કેટલીક કોલેજના વિદ્યાર્થીએ ભેગા મળીને એ બોટલ લીધી અને તેના પર તેનો ઉપયોગ કરીને એક વર્ટિકલ ગાર્ડન બનાવવામાં આવ્યું. તો સ્વચ્છતા પણ થઈ ગઈ અને સાથે સાથે બ્યુટિફિકેશન પણ થયું. તો મને લાગે છે કે ऐसे कई कई प्रेरणात्मक उदाहरण होते होंगे जो और स्टेशनों के लिए भी एक नई शुरुआत हो सकती है। आपको क्या लगता है, और जो रेलवे स्टेशन है कि जो अभी भी स्वच्छता की दौड़ में कहीं पीछे है, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
जो स्टेशनों पर अगर सफाई का स्तर अपेक्षित नहीं है तो उनको अपने स्टेशनों की सफाई की व्यवस्था में सुधार करने के लिए पहले तो सबसे पहले उन स्टेशनों पे कितना एरिया है, कितना पैसेंजर्स हैं, कितना क्वांटम ऑफ वर्क है और क्या रिसोर्स की आवश्यकता है, उसको उसके अनुसार ही वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर, मशीन्स और मैन पावर का प्रोविज़न करना चाहिए। और रेगुलर उसकी अगर मॉनिटरिंग होगी तो पूरे देश के सारे स्टेशन की सफाई का स्तर एक सा हो जाएगा।
જી બિલકુલ.
દર્શક મિત્રો, સ્વચ્છતાની વાત છે જ્યાં સુધી તો પ્રધાનમંત્રીશ્રીએ લાલ કિલ્લા ઉપરથી સ્વચ્છતા અભિયાનની જાહેરાત કરી અને દરેક લોકોએ, પછી એ નેતા હોય, અભિનેતા હોય કે મારા તમારા જેવા સામાન્ય લોકોએ પણ તે વાતને સ્વીકારી અને તેની જરૂરિયાત સમજીને સ્વચ્છતા મિશનની શરૂઆત પણ કરી છે. અને રેલવે મંત્રાલય એક એવો મહત્વનો વિભાગ છે કે જ્યાં ઘણા બધા લોકો રોજના મુસાફરી કરતા હોય છે, ઘણા લોકો એની સાથે સંકળાયેલા હોય છે, તો ત્યાં તો સ્વચ્છતા હોવી જ જોઈએ અને તેના માટે સરકાર, રેલવે મંત્રાલય અને આપણા જેવા નાગરિકોએ પણ પહેલ કરવાની જરૂર છે. સ્વચ્છતા છે યાત્રા જીવનભરની. આ યાત્રા લાંબી જરૂર છે, પરંતુ નિશ્ચિત છે કે તેની મંજિલ ખૂબ જ સુખદ જ હશે. राकेश जी, आप स्टूडियो में आए और चर्चा में भाग लिया, इसके लिए आपका बहुत बड़ा धन्यवाद।
मैं जाते जाते आपसे एक, आपके माध्यम से रेल उपयोगकर्ताओं से ये निवेदन करूंगा कि भारतीय रेल को सफाई का स्तर बनाए रखने में पूरी तरह से सहयोग करें।
जी, सहयोग दे। जी।
आपके सहयोग के बिना आपकी यात्रा को स्वच्छ, आरामदायक और सुविधाजनक बनाने में हमको काफ़ी तकलीफ़ें पड़ती हैं।
जी।
इसलिए आपसे अपेक्षा है कि हमको स्टेशनों पे और गाड़ियों में सफाई का स्तर बनाए रखने में पूरी तरह से सहयोग करें और रेलवे आपको स्वच्छ, सुविधाजनक और आरामदायक यात्रा देने का पूरी तरह से प्रयास करती रहेगी।
બિલકુલ. દર્શક મિત્રો, આ કાર્યક્રમમાં આપણને ચોક્કસ એ જાણવા મળ્યું છે કે રેલવે મંત્રાલય તો પોતાના પ્રયત્ન કરી જ રહ્યા છે, પરંતુ આપણે પણ આપણી તરફથી ધ્યાન રાખીશું અને સ્વચ્છતા માટે સહયોગ આપીશું. ફરીથી મળીશું કોઈક આવા જ વિષયમાં અને નવા કાર્યક્રમમાં. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર.